हेलो दोस्तों, आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Job Bhandar को और साथ ही दबाएं इस बेल आइकन को। हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए एक बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लोक सेवा आयोग भर्ती 2020 के बारे में। पोस्ट है Junior Specialist, जिसके लिए एक सौ सैंतीस वैकेंसीज निकली है। जी हाँ दोस्तों, लोक सेवा आयोग के अंतर्गत Junior Specialist के लिए एक सौ सैंतीस पदों पर भर्ती होने जा रही है और इस भर्ती के लिए सभी स्टेट से मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड हो और अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई करने से पहले आपको जानना होगा कि अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना ज़रूरी है, आपको यहाँ पर कितनी सैलरी मिलने वाली है, सिलेक्शन आपका किस बेस पर होगा, आप इस भर्ती के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं, जो कि ये कंप्लीट Details आगे इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक। दोस्तों, ये आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इसके द्वारा मैं आपको इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। तो चलो शुरू कर लेते हैं बिना वक्त गवाए। यह भर्ती Junior Specialist पोस्ट के लिए Arunachal Pradesh Public Service Commission के अंतर्गत होने जा रही है और इस पोस्ट के लिए आपको सैलरी मिलने वाली है सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये से दो लाख आठ हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ लेवल ग्यारह के हिसाब से। जी हाँ दोस्तों, लेवल ग्यारह के हिसाब से आपको सैलरी मिलने वाली है और Junior Specialist पोस्ट के लिए एक सौ सैंतीस वैकेंसीज निकली है, जो कि डिसिप्लिन वाइज वैकेंसीज आप यहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। जो डिसिप्लिन वाइज वैकेंसीज आपको यहाँ पर कम्प्लीटली प्रोवाइड करा रखी है, जो कि टोटल एक सौ सैंतीस वैकेंसीज निकली है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी होना ज़रूरी है। अप्लाई करने के लिए मेडिकल क्वालिफिकेशन होना ज़रूरी है। अगर बात की जाए एज लिमिट की तो अप्लाई करने के लिए मैक्सिमम एज चालीस साल रखी गई है। जी हाँ दोस्तों, मैक्सिमम एज चालीस साल रखी गई है, जो कि काउंट होने वाली है चौबीस सात दो हज़ार बीस तक। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में कि आपका सिलेक्शन किस बेस पर होने वाला है। सिलेक्शन आपका वाइवा वॉइस और इंटरव्यू के द्वारा होने जा रहा है। दोस्तों, यहाँ पर आपको Details प्रोवाइड करा रखी है कि आप इसके लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो और अप्लाई करने के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं और किस पैटर्न में आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, उसके बारे में भी आप यहाँ से डिटेल्स आसानी से चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि आप इस भर्ती के लिए अप्लाई करने के लिए आपको कितनी एप्लीकेशन फ़ी जमा करानी होगी, जो कि एग्जामिनेशन रूप के एग्जामिनेशन फ़ीस के रूप में आपको जमा करानी होगी, वो है दो सौ रुपये, जो कि जनरल कैंडिडेट को जमा कराने हैं, और ऑल अदर कैटेगरी कैंडिडेट को एक सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ी के रूप में जमा कराने हैं, जो कि online mode द्वारा जमा किए जा सकते हैं। दोस्तों, आप इस भर्ती के लिए चौबीस सात दो हज़ार बीस तक ही अप्लाई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अप्लाई करने के लिए क्लोजिंग डेट है चौबीस सात दो हज़ार बीस। दोस्तों, ये थी इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी। अगर अब भी आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। नोटिफिकेशन का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। वहाँ से आप notification PDF डाउनलोड करके इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी आसानी से प्राप्त कर सकते हो और फिर अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, अप्लाई ऑनलाइन का लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। वहाँ से आप अप्लाई ऑनलाइन का लिंक ओपन करके इस भर्ती के लिए डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपके मन में इस भर्ती से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हो। दोस्तों, I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आगे भी हम आपके लिए ऐसी बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आने वाले हैं।